हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। हाँ मतलब मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हुआ ये है कि मैंने एक अमेज़ॉन का एफिलिएट अकाउंट यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है। एफिलिएट अकाउंट के बारे में तो आप लोग जानते होंगे कि जिससे यहाँ पे पैसे अर्न किए जा सकते हैं। तो बेसिकली मैंने एक ऐसा अकाउंट मैंने बनाया है और यहाँ पे बनाया हुआ मुझे लगभग चार या साढ़े चार महीने हो गए। लेकिन यहाँ पे इसका एक रूल होता है कि यहाँ पे फर्स्ट सिक्स मंथ में, यानी कि जब से बनाया हो और छः मंथ तक की तीन सेल्स कराना बहुत ज़रूरी होता है। सेल्स का मतलब ये होता है कि जैसे कि मैं किसी को भी अपना लिंक दूंगा, उस लिंक से अगर कोई भी बाय करता है तो बेसिकली अगर किसी ने एक अगर यहाँ पे प्रोडक्ट बाय किया तो एक सेल हो जाती है। तो ऐसी ही तीन सेल पूरी करनी जो कि अभी तक पूरी नहीं हो पाई है। अगर ये सेल अगर यहाँ पे तीन सेल छः महीने तक की पूरी नहीं हो पाती तो मेरा अकाउंट अप्रूव नहीं हो पाएगा, तो मुझे फिर से एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कुछ भी खरीदना हो, जैसे कि एक चाहे तो वो एक मोबाइल का बैक कवर हो सकता है, या तो यहाँ पे टेम्पर्ड हो सकता है, या तो यहाँ पे शर्ट टी शर्ट, मतलब कहने का मतलब ये कुछ भी हो सकता है। अगर आप यहाँ पे कुछ भी खरीदना चाहते हैं तो मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से आप मतलब चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ से आप कुछ भी खरीद सकते हैं। तो अगर आप खरीदेंगे तो वो मेरे अकाउंट में यहाँ पे एडअप हो जाएगा, तो मेरा अकाउंट अप्रूव हो सकता है। और एक और बात इंपॉर्टेंट है, आप ये मत सोचिएगा कि यहाँ पे अगर आप मेरे लिंक से खरीदेंगे तो आपको कुछ एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आप जितना पे करते हैं उतना ही पे करना होगा बस, लेकिन मेरे अकाउंट में वो एडअप हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हम लोग जानते हैं कि Realme की तरफ से Realme GT Master Edition एक याला फ़ोन लॉन्च हुआ है, जो कि 5G phone है, काफ़ी कमाल का फ़ोन है। मैंने इसके फीचर्स देखे, काफ़ी कमाल के लगे। जैसे कि यहाँ पे आ, मतलब आ, होता यह है कि एक ऑडियंस ऐसी होती है जिसको यहाँ पे फीचर रिच फ़ोन पसंद आते हैं। जैसे कि यहाँ पे Customisation वाले ऑप्शन जो है वो भी आपको इसमें कई सारे देखने को मिल जाएंगे। Realme का यूआई आपको देखने को मिल रहा है, बाकी आपको काफ़ी बड़ा फ़ोन देखने को मिल रहा है। इसमें जो Processor है, Camera भी आपको इसमें ठीक देखने को मिल रहा है। लेकिन एक ऑडियंस ऐसी होती है जिसको थोड़े से कॉम्पैक्ट फ़ोन पसंद आते हैं, यानी कि थोड़े से छोटे फ़ोन है और जैसे सिक्योरिटी के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे google की ब्रांडिंग भी आपको देखने को मिल जाती है और स्टॉक एंड्रॉयड है तो जिसके थ्रू आप यहाँ पे अपने फ़ोन को अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चला सकते हैं। तो ये सब फीचर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। तो आज हम इन दोनों के बीच में बेसिकली यहाँ पे एक Complete Clear Comparison Review करने वाले हैं। तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पे Realme में तीन कलर देखने को मिल जाएंगे। एक यहाँ पे लूना वाइट, कॉस्मोस ब्लैक और यहाँ पे ग्रे कलर देखने को मिल जाता है। ग्रे जो कलर है वो थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि एक स्पेशल कलर है, इसके बारे में आगे बात करेंगे। और google की बात करें तो इसमें आपको सिंगल कलर देखने को मिलेगा जो कि ब्लैक कलर होगा। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर फिजिकल ओवरव्यू की तो यहाँ पे Realme का जो यहाँ पे फिजिकल ओवरव्यू है वो यहाँ पे दो हिस्सों में डिवाइडेड है। एक जैसे कि मैंने कहा था, एक यहाँ पे वाइट कलर मिल रहा है और एक आपको ब्लैक कलर देखने को मिल रहा है और एक आपको स्पेशल कलर देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे दो जो कलर हैं जो ब्लैक एंड वाइट है उसके बारे में पहले बात करते हैं। तो इसमें आपको पॉलीकार्बोनेट यानी कि आपको एक तरह की प्लास्टिक देखने को मिल जाती है जो कि आता है कंप्लीट ग्लॉसी फिनिश के साथ में। बाकी आपको Realme की छोटी सी ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। इसमें आपको ट्रिपल यानी कि तीन कैमरे के आपको सेटअप देखने को मिल जाते हैं। बाकी आपको यहाँ पे इस फोन में कर्व एजेस देखने को मिलेंगे और आपको एल्यूमिनियम के फ्रेम्स देखने को मिल जाते हैं, यानी कि फ्रेम जो है वो आपको मेटेलिक मिल रहा है। लेकिन अगर यहाँ पे स्पेशल कलर की बात करें तो इसमें भी आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी लेकिन इसमें आपको पॉलीकार्बोनेट आपको बैक देखने को नहीं मिलता। इसमें आपको grey suitcase leather black design आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पे आपको जो कि है कंप्लीट मैटी फिनिश के साथ आपको देखने को मिल जाती है। बाकी इसमें Realme की ब्रांडिंग आपको इसमें नीचे साइड देखने को नहीं मिलती।
आपको जो यहाँ पे कैमरा बम्प है उसके पड़ोस में आपको देखने को मिलेगी। Realme की ब्रांडिंग के साथ साथ आपको एक छोटी सी सिग्नेचर भी देखने को मिल जाती है। बाकी अगर google की बात करें तो इसमें भी आपको पॉलीकार्बोनेट यानी कि आपको एक तरह की प्लास्टिक ही देखने को मिलती है, जो कि यहाँ पे कंप्लीट मैटी फिनिश के साथ में आती है। google का एक छोटा सा लोगो देखने को मिल जाएगा, मतलब यहाँ पे बेसिकली ये हम इसको ब्रांडिंग कह सकते हैं। बाकी आपको इसमें सिंगल यानी कि एक ही कैमरे का आपको इसमें सेटअप देखने को मिलेगा। बाकी इस फ़ोन में भी आपको यहाँ पे कर्व एजेस ही देखने को मिलेंगे Realme की तरह, लेकिन आपको इसमें मेटेलिक फ्रेम्स देखने को नहीं मिलेंगे, आपको इसमें यहाँ पे प्लास्टिक के फ्रेम्स देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे थिकनेस और वेट की, तो यहाँ पे जो थिकनेस जो है ये भी यहाँ पे दो हिस्सों में डिवाइडेड है। जो यहाँ पे स्पेशल कलर जिसको मैंने कहा था जो कि ग्रे कलर है, इसकी थिकनेस थोड़ी सी ज़्यादा यानी कि फ़ोन थोड़ा सा मोटा होगा। आपको 8.7 mm की थिकनेस मिल जाती है। और बाकी जो आ, दो और जो कलर है, एक जो वाइट है और एक जो ब्लैक है, इसमें आपको थिकनेस थोड़ी सी कम मिल रही है, यानी कि फ़ोन थोड़ा सा पतला होगा। 8.0 mm की थिकनेस मिल जाती है। बाकी वेट तो एक ही जैसे है दोनों के, 186 ग्राम का देखने को मिल जाता है। बाकी google की बात करें तो इसमें बेसिकली आपको थिकनेस जो है वो आपको ठीक मैं कहूँगा देखने मिल रही है, 8.2 mm की देखने को मिल रही है, लेकिन इसका वेट काफ़ी कम है, आपको 143 ग्राम का देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे इन द बॉक्स कंटेंट की, तो इन द बॉक्स में आपको Realme में काफ़ी कुछ देखने को मिल जाएगा। बैक कवर मिल जाता है, लेकिन आपको जो टी पी यू केस जो होता है, जो कि यहाँ पे ट्रांसपेरेंट केस होता है, जो कि छः सात महीने में जो पीला पड़ जाता है, ऐसा केस आपको नहीं देखने को मिलेगा। आपको इसमें सिलिकॉन मटेरियल का यहाँ पे बैक कवर देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का होगा। google में आपको बैक कवर देखने को नहीं मिलता। चार्जर आपको Realme में 65 वाट का मिल जाता है, google में आपको 18 वाट का मिलेगा। ईयरफोन्स, स्क्रीन गार्ड हमको दोनों में देखने को नहीं मिलते। यूएसबी टाइप सी वाले हमको चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगी। बाकी हमको google में एक और चीज़ एडिशनल में मिल रही है, यूएसबी टाइप सी टू, यहाँ पे यूएसबी टाइप ए वाला हमको एक अडेप्टर देखने को मिल जाएगा। बाकी हमको सिम ट्रे इजेक्टर पिन देखने को मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे बैटरी की, तो बेसिकली आपको यहाँ पे Realme में बैटरी अच्छी मिल रही है, four thousand three hundred M H की बैटरी मिल जाती है। इसमें चार्जिंग टाइम ऑफिशियली मेंशन था कि ये फ़ोन थर्टी थ्री मिनट्स में यानी कि तैंतीस मिनट में फुल चार्ज हो जाएगा, zero to hundred percent. Google में बैटरी काफ़ी कम है, इसलिए फ़ोन काफ़ी हल्का भी था। Three thousand one hundred forty M H की आपको बैटरी मिल जाती है। चार्जिंग टाइम इसमें कोई ऑफिशियली मेंशन नहीं था, लेकिन अट्ठारह वाट का चार्जर है, तो मेरे हिसाब से पैंतालीस से पचास मिनट में फ़ोन फुल चार्ज हो जाना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे मोबाइल के कैमरास की, तो बेसिकली आपको Realme में 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, जो कि ओमनी विजन के जो यहाँ पे सेंसर है वाला आपको भी देखने को मिल जाएगा। बाकी google में आपको 12.2 मेगापिक्सल का यहाँ पे मेन कैमरा मिलता है, जो कि आता है ओ I S के साथ में, यानी कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। तो आपको ओ I S जो है वो आपको Realme में देखने को नहीं मिल रहा है, आपको google में देखने को मिल जाता है। और मैं एक और चीज़ यहाँ पे क्लियर कर देना चाहूँगा कि जैसे यहाँ पे google हो गया, आईफोन हो गया और यहाँ पे सैमसंग भी, जैसे कि यहाँ पे अगर इसकी A series, F series, M series को छोड़ दिया जाए, बाकी एस सीरीज़ जो हो गई, जी सीरीज़ हो गई, इसमें सैमसंग जो है यहाँ पे नंबर गेम नहीं करता। उसमें भी आपने देखा होगा कि 12 मेगापिक्सल के आसपास ही आपको यहाँ पे मेन कैमरा देखने को मिलेगा, लेकिन आपको जो क्वालिटी जो देखने को मिलती है वो बेसिकली काफ़ी कमाल की देखने को मिलेगी। तो इसको जो ये जो google में जो 12 मेगापिक्सल का कैमरा है, आप इसको किसी और कैमरे से कंपेयर ना कीजिए, जैसे कि 64 मेगापिक्सल होता है, 48 मेगापिक्सल होता है, उससे कंपेयर ना कीजिए, क्योंकि इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलेगी। बाकी आपको Realme में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिल जाता है और यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का मैक्रो मिल जाएगा। और जो मैक्रो डेप्थ की जो मतलब कैमरे जो होते हैं वो google को इसकी ज़रूरत नहीं है, आपका मेन कैमरा ही काम कर जाएगा। बाकी आप वीडियो शूट फोर के तक ही कर पाएंगे।
दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर सेल्फी कैमरे की, तो यहाँ पे Realme में आपको बत्तीस मेगा पिक्सल की मिलेगी। अच्छी बात यह है कि Realme में सोनी का सेंसर यूज़ किया, Sony I M S six one five. Google में आपको आठ मेगा पिक्सल की सेल्फी मिलेगी। अगेन आप इस आठ मेगा पिक्सल को यहाँ पे किसी और कैमरे से कंपेयर ना कीजिएगा। बाकी यहाँ पे वीडियो शूट आप फुल एच तक ही कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे डिस्प्ले की, तो यहाँ पे डिस्प्ले का जो साइज़ जो है वो आपको Realme में काफ़ी बड़ा मिल रहा है, six point four three inch का मिल रहा है। और google में आपको काफ़ी छोटा डिस्प्ले मिलेगा, यानी कि फ़ोन भी काफ़ी छोटा होगा, फाइव पॉइंट एट वन इंच का देखने को मिल जाता है। लेकिन ये पर्सनल चॉइस होती है कि आपको बड़े डिस्प्ले पसंद है कि छोटे डिस्प्ले पसंद है। बाकी दोनों ही फुल एच डी है, एमोलेड है। बाकी आपको यहाँ पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिल जाएगी। लेकिन स्क्रीन रिफ्रेश रेट जो है वो आपको Realme में यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के आसपास देखने को मिल जाता है। google में आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ के आसपास देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पे google पे आपको यहाँ पे एक नॉर्मल सही स्क्रीन रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है और Realme में आपको यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का देखने को मिल रहा है। यानी कि जब आप गेमिंग करेंगे और उस दौरान आपका Realme का डिस्प्ले जो होगा काफ़ी स्मूथ वर्क करेगा as compare to Google Pixel. बाकी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको दोनों में काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, नाइन्टी परसेंट से ऊपर देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे प्रोसेसर की, तो यहाँ पे दोनों में Qualcomm Snapdragon मिल जाता है, लेकिन Realme में एकदम लेटेस्ट प्रोसेसर यूज़ किया गया है सेवन सेवन एट जी, जो कि मतलब रिसेंटली यहाँ पे लॉन्च किया गया है। सिक्स नैनोमीटर पावर एफिशिएंट है, ऑक्टा कोर है। google में जो प्रोसेसर है वो आपको Qualcomm Snapdragon seven thirty G मिल जाता है, एट नैनोमीटर पावर एफिशिएंट है, ऑक्टा कोर ये भी है। बाकी आपको यहाँ पे आंतुतु स्कोर का आप जो फ़र्क है वो देख पा रहे हैं। Realme में आपको यहाँ पे लगभग पाँच लाख तीस हज़ार के आसपास देखने को मिल जाते हैं। google में आपको यहाँ पे दो लाख अस्सी हज़ार के आसपास देखने को मिल जाएंगे। यानी कि जो Realme का फ़ोन है एक तरह से आप इसको गेमिंग फ़ोन की तरह भी आप इसको ले सकते हैं। लेकिन google का फ़ोन मैंने जैसा पहले कहा था कि दो तरह की ऑडियंस होती है, एक को जिसको फीचर रिच फ़ोन जो होते हैं वो पसंद आते हैं, एक को जो कॉम्पैक्ट फ़ोन जो होते हैं जिसमें थोड़े कम भी फीचर्स है लेकिन सिक्योरिटी और ब्रांडिंग से उसको मतलब ज़्यादा मतलब वो होता है, लेना देना होता है। बाकी कैमरा तो आपको google में अच्छा देखने को मिल ही रहा है, तो इसमें आप अच्छी खासी गेमिंग कर पाएंगे, लेकिन बहुत हाई लेवल की गेमिंग नहीं हो पाएगी। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे Realme में आपको Realme का यूआई मिल जाता है, एंड्रॉइड इलेवन पे बेस है। google में आपको स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिलेगा जो कि कंप्लीट एकदम प्योर एंड्रॉइड होगा, कोई भी एड्स, ब्लोटवेयर्स ये सब कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा। बाकी आपको Realme का ऐसे कस्टम यूआई है तो आपको कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शन आपको कई सारे देखने को मिल जाएंगे, google में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। और यहाँ पे लेकिन एक चीज़ आपको अच्छी मिल रही है, आपको टाइटन एम चिप देखने को मिल रही है, जिसके थ्रू आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, साथ ही साथ आपकी जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जो होती है, यानी कि जो आपके यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो होगी वो भी यहाँ पे काफ़ी सिक्योर रहेगी। दोस्तों यहाँ पे बात करें यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो Realme में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है और google में आपको रेयर बॉटम यानी पीछे साइड जो होता है वो आपको देखने को मिलेगा। फेस अनलॉक आपको Realme में मिलता है, google में नहीं मिलेगा क्योंकि स्टॉक एंड्रॉइड में नहीं होता है। Three point five audio jack दोनों में मिल जाती है, ब्लूटूथ मदद दोनों में काफ़ी लेटेस्ट है। सिम ट्रे की बात करें तो Realme में हाइब्रिड मिलती है, यानी कि दो स्लॉट मिलेंगे, आप डुअल सिम यूज़ कर लीजिए या तो एक सिम एक मेमोरी कार्ड यूज़ कर लीजिए। google में आपको बेसिकली हाइब्रिड नहीं मिलती, लेकिन आपको सिंगल स्लॉट वाला ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप खाली सिंगल सिम खाली यूज़ कर पाएंगे। लेकिन आप इस फोन में डुअल सिम यूज़ कर सकते हैं। ई सिम का तो नाम, नाम आपने सुना ही होगा, उसके थ्रू आप यहाँ पे डुअल सिम यूज़ कर पाएंगे, लेकिन एस डी कार्ड का ऑप्शन आपको इस पर देखने को नहीं मिलेगा।
5G Realme का है, google पिक्सल कोई 5G फ़ोन नहीं है। और यहाँ पे Realme में आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलेंगे, google में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर यहाँ पे वेरिएंट रेट की, तो Realme में आपको यहाँ पे दो वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे दोनों वेरिएंट आठ जी बी रैम से स्टार्ट है और google पे आपको सिंगल वेरिएंट मिलता है six G B RAM one twenty G B का इंटरनल स्टोरेज। और यहाँ पे जो google की प्राइस रेट है वो आई थिंक ये थोड़े से कम हो गए, आपको 30,000 के आसपास देखने को मिल जाता है। इसका बाय करने का लिंक जो अमेजॉन का है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आपने देखा कि मतलब मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बता दिया था कि अगर आप उस वाले ऑडियंस में आते हैं जिसको फीचर रिच फ़ोन पसंद है, जिसको बहुत अच्छे अच्छे फीचर चाहिए और कस्टम यूआई चाहिए, बेसिकली आपको Realme यूआई मिल जाता है, तो बेसिकली आपको ये सब चाहिए तो आप यहाँ पे Realme की तरफ जा सकते हैं। google का फ़ोन आपको तब लेना चाहिए जब आप यहाँ पे एक कॉम्पैक्ट फ़ोन पसंद आता है, ऐसे छोटा फ़ोन हुआ लेकिन सिक्योरिटी के मामले में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। google की ब्रांडिंग मिल जाती है, कैमरा तो नेक्स्ट लेवल का ही देखने को मिलेगा, एकदम फ्लैगशिप लेवल का आपको कैमरा देखने को मिल रहा है। तो ये सब फीचर्स आपको यहाँ पे google में देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये हो गया इन्हीं दोनों फ़ोन का Complete Clear Comparison Review। अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक अच्छे कंटेंट के साथ में।